यूपी ट्रिपल एस सी मुख्य सेविका के topicwise सीरीज में आज का टॉपिक है सामाजिक समस्याएं और विशेष रूप से बच्चों और महिलाओं से संबंधित मुद्दे। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, किसके अनुसार सामाजिक समस्या एक ऐसी दशा है जो चिंता, तनाव, संघर्ष या नैराश्य उत्पन्न करती है और आवश्यकताओं की पूर्ति में बाधा डालती है? डब्ल्यू वेलेस वीवर। अगला है, बाल दुर्व्यवहार और बाल श्रम की सामाजिक निवास स्थानिक व्याख्या किस विद्वान ने प्रस्तुत किया? जेम्स गेरबेरिनो। अगला है, बाल दुर्व्यवहार कितने प्रकार के होते हैं? शारीरिक, लैंगिक, भावात्मक, उपयुक्त सभी। Correct answer D. अगला है, राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना को किस वर्ष प्रारंभ किया गया? वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में। अगला है, किस वर्ष बाल श्रम निषेध एवं विनिमय अधिनियम पारित किया गया? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। अगला है, संविधान में किस अनुच्छेद के तहत बाल श्रम का प्रतिषेध किया गया है? अनुच्छेद चौबीस। अगला है, बचपन बचाओ आंदोलन की स्थापना कैलाश सत्यार्थी ने कब की थी? उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में। अगला है, भारत में सामान्य तौर पर बालकों की क्या समस्याएं मूलभूत है? शिक्षा की समस्या, स्वास्थ्य की समस्या, उचित देखरेख ना हो पाना, उपयुक्त सभी। Correct answer D. अगला है, सामाजिक समस्याओं के सैद्धांतिक उपागम कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। अगला है, फूलर एवं मेयर्स ने कितनी प्रकार की सामाजिक समस्याएं बताई है? तीन प्रकार की। अगला है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? वर्ष दो हज़ार छह। अगला है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? दो हज़ार चार। अगला है, बच्चों के लिए एकीकृत बाल सुरक्षा योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई? दो हज़ार नौ दस। अगला, महिलाओं के संरक्षण हेतु घरेलू हिंसा अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? दो हज़ार छह। अगला है, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ चौंसठ। अगला है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा किस वर्ष स्वाधार गृह योजना शुरू की गई? 2002। अगला है, इनमें से क्या बाल अपराध का एक कारण नहीं है? सही समाजीकरण। अगला है, भारतवर्ष में बाल अपराधी किस आयु समूह में आते हैं? 18 वर्ष के नीचे। अगला है, एक बच्चे का विद्यालय से खिसक जाना क्या कहलाता है? पलायनशीलता। अगला है, परिवार के निम्न में से कौन से संबंधों का टूटना पारिवारिक विघटन का कारण बनता है? संयुक्त परिवार में रक्त संबंध और एकाकी परिवारों में वैवाहिक संबंध। अगला है, किस प्रकार की गरीबी स्वास्थ्य एवं शारीरिक प्रकार के रख रखाव के लिए आवश्यक मूलभूत संसाधनों के अभाव को दर्शाता है? संपूर्ण गरीबी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन भारत में निर्धनता का कारण है? प्राकृतिक संसाधनों की कमी, प्राकृतिक विपत्तियां, कृषि का पिछड़ापन, यह सभी। करेक्ट आंसर डी। अगला है, 2009 में सुरेश तेंदुलकर समिति ने इसे परिभाषित किया, गरीबी रेखा। अगला है, जेंडर के समाजशास्त्रीय विश्लेषण में परीक्षण के लिए अति आवश्यक है। जेंडर विभाजन, जेंडर विपरीक्षण, जेंडर अनुपालन, उपरोक्त सभी। करेक्ट आंसर डी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी लिंग संबंधी असमानता की विशेषता नहीं है? कानूनी व्यवस्था। अगला है, महिलाओं के प्रति होने वाले अपराधों की प्रकृति को आपराधिक हिंसा, घरेलू हिंसा एवं सामाजिक हिंसा के रूप में वर्गीकरण किसने किया? राम आहूजा। अगला है, भारत में नारी विकास एवं कल्याण हेतु राष्ट्रीय नीति कब बनाई गई थी? 1976। अगला है, निम्नलिखित में से भारत में बढ़ते तलाक के कारण कौन है? देश की विलासिता। अगला है, राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन किस वर्ष हुआ? वर्ष उन्नीस सौ बानवे। अगला है, कौन सा नारीवादी सिद्धांत यह तर्क देता है कि पितृसत्तात्मक व्यवस्था महिलाओं के उत्पीड़न का प्रमुख और सार्वभौमिक कारण है और पुरुषों को दी गई शक्ति समस्या का मूल कारण? अतिवादी नारीवाद।
अगला है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? वर्ष 2004। अगला है, महिला स्वयं सिद्धि योजना संबंधित है महिलाओं का सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण करना। अगला है, जननी सुरक्षा योजना भारत सरकार की योजना है, इसका किस उद्देश्य के साथ शुभारंभ किया गया था? मातृ एवं नवजात शिशुओं की मृत्यु दर में कमी लाना। अगला है, नारी मुक्ति के लिए निम्न चरण किसने सुझाए? गृहस्थ महिलाओं की भूमिका की समाप्ति, परिवार की समाप्ति, ओकले। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? लिंग और भूमि अधिकार, वंदना शिवा। अगला है, लेखक के मतानुसार स्त्रियों के रोजगार से संबंधित अधिनियमों का कौन सा उपबंध व्यवसाय में उनके प्रवेश को अप्रत्यक्ष रूप से अवरुद्ध करता है? कार्य के नियत घंटे, सुरक्षा और रक्षा, ज़्यादा श्रम साध्य नौकरियां, उपयुक्त सभी। करेक्ट आंसर डी। अगला है, किस संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए एक तिहाई आरक्षण प्रदान करना प्रदान किया गया? तिहत्तरवां संविधान संशोधन। अगला है, दहेज निरोधक अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ इकसठ। अगला है, राष्ट्रीय बाल अधिकार आयोग किस वर्ष में प्रचालित हुआ? प्र, सॉरी प्रचलित हुआ? 2007। अगला है, स्त्रियों तथा कन्याओं का अनैतिक व्यापार निरोधक अधिनियम कब पारित हुआ? वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य राष्ट्रीय महिला आयोग का नहीं है? महिलाओं से संबंधित मामलों के संबंध में आंकड़ों का संग्रहण। अगला है, भारतीय इतिहास के किस युग को स्त्री जाति के लिए काला युग कहा जाता है? मध्यकाल। अगला है, भारत में महिलाओं को सशक्त बनाने हेतु महिला नीति कब बनाई गई? वर्ष 2001। अगला है, महिलाओं, बच्चों एवं शारीरिक दृष्टि से भिन्न समूहों के लिए केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड की स्थापना कब की गई? अगस्त उन्नीस सौ तिरपन। अगला है, कार्यस्थल पर महिला उत्पीड़न रोकथाम निषेध एवं निवारण अधिनियम किस वर्ष आ अस्तित्व में आया? 2013। अगला है, समाज में महिलाओं की स्थिति को सुधारने के लिए भारत में पारित विभिन्न कानूनों के सही क्रम को पहचानें। हिंदू हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम, पंचायती राज अधिनियम, घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम। अगला है, भारत में चिकित्सीय गर्भपात अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।